हेलो, नमस्ते। मैं हूं डॉक्टर उत्तम कुमार लेंका। मैं कंसल्टेंट डर्मेटोलॉजिस्ट हूं, ट्राइकोलॉजिस्ट हूं, यानी स्किन एंड हेयर स्पेशलिस्ट हूं। मैं कोलकाता में काम करता हूं और मैं आ, हिंदी में स्किन और हेयर रिलेटेड टॉपिक में बीमारियों के बारे में आप लोगों को एजुकेशनल वीडियोस आपके लिए बनाता हूं। और ये सारे वीडियोस मेरा YouTube channel doctor Uttam Kumar Lenka skin and hair के नाम से जो है उसमें स्टोर रहता है। अगर आपको ऐसा कोई टॉपिक में इंटरेस्ट है तो आप सारे वीडियोस मेरा चैनल में जाके देख सकते हैं। मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ये मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसका बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको फ्यूचर में अगर मैं ऐसा कोई भी वीडियो बनाता हूँ तो आपको आसानी से उसका नोटिफिकेशन मिले और आप देख सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों के सामने दो टॉपिक डिस्कस करूंगा। हम दो वीडियो में बनाएंगे इसको। फर्स्ट वीडियो में हम डिस्कस डिस्कस करेंगे बहुत ही कॉमन आम टॉपिक है जो सबको लगभग होता है, कभी ना कभी होता है, तो जिसका नाम है Urticaria. इंग्लिश में हम लोग इसको Hives बोलते हैं, साइंटिफिक टर्म है इसका Urticaria, और हिंदी में कोई कोई लोग इसको Pitti बोलते हैं, और बांग्ला में इसको आम बात बोलते हैं, आम बात, और उड़िया में कोई कोई इसको अज्ञात बात बोलते हैं। तो हम शुरू करते हैं इस टॉपिक को। तो ये Pitti और ये Urticaria जो Hives, ये कैसा होता है, कैसा दिखता है, क्या होता है ये बीमारी। इसमें क्या होता है, पेशेंट के शरीर में लाल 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 दाफड़ जैसा फूल जाता है। अगर ये जब भी होता है तो बहुत खुजली होता है, बहुत सारा खुजली होता है, पेशेंट सारा दिन खुजली करते रहता है। तो इसका बहुत सारा टाइप्स है, तो हम मेनली इसको दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं, acute chronic Urticaria. Acute Urticaria क्या होता है, जो छः हफ्ते तक रहता है उसको एक्यूट Urticaria बोलते हैं। अगर Urticaria छः हफ्ते से डेढ़ महीने से और भी ज़्यादा दिन तक परसिस्ट करता है, मतलब रहता है, पेशेंट को तकलीफ देता है, तो इसको बोलते हैं क्रॉनिक Urticaria. तो इसका कारण क्या क्या हो सकता है और किस किस को हो सकता है। ये Urticaria बच्चों से लेके बूढ़ों तक किसी को भी हो सकता है, फीमेल हो मेल हो किसी को भी हो सकता है। ऐसा कुछ नहीं है कि किसी को ज़्यादा होगा किसी को कम होगा, इसका कोई एग्जैक्ट ऐसा डाटा नहीं है, किसी को भी हो सकता है ये। इसका चलिए इसका कारण क्या क्या है पता करते हैं। मोस्टली जो फर्स्ट है कि इसका कारण पता ही नहीं है मैक्सिमम केसेस में, मतलब 50% से ज़्यादा केसेस में हमको इसका कारण ही नहीं पता है, जिसका जिसको हम साइंस में और साइंटिफिक टर्म में बोलते हैं इडियोपैथिक, क्रॉनिक इडियोपैथिक Urticaria, मतलब बहुत दिन से है जिसका कारण नहीं पता है और हाइप से, इसका सिंपल मीनिंग यही है हिंदी में। और एक्यूट Urticaria, एक्यूट Urticaria का Causes क्या क्या हो सकता है, कारण क्या क्या हो सकता है, शुरू करते हैं पहले से। मोस्ट कॉमन है जो बच्चों में होता है वो खाने पीने से होता है। क्या क्या खाने पीने से होता है, कोई कोई अंडा खाने से होता है, मिल्क खाने से होता है, कोई कोई दाल से हो सकता है, कुछ कुछ इन्फेक्शन खाने में और कलरिंग, जो एडिटिव कलरिंग रहता है, बहुत सारा खाना में कलर ऐड होता है, प्रिजर्वेटिव ऐड होता है, पैक्ड फूड होता है, उस सबसे ज़्यादा Urticaria हो सकता है, खाने पीने से ये होता है। तो कुछ कुछ नट्स में, बेरीज में, मतलब कोई बेरी मतलब कूल फूल जो हुआ, बाहर से अगर कोई ऐसे खा लिया तो उससे भी Urticaria होता है। तो ये खाने पीने से तो होता है। दूसरा कॉज क्या हो सकता है? इन्फेक्शन। कौन सा इन्फेक्शन? वायरस के इन्फेक्शन से हो सकता है, कोई भी हेपेटाइटिस वायरस हो, एचआईवी हो, कोई भी इन्फ्लुएंजा हो, उस वायरस के इन्फेक्शन के बाद में कभी कभी Hives आता है। हमारा शरीर में, बदन में फूल फूल जाता है, लाल लाल हो जाता है और खुजली होता है। और वैक्सीन, कुछ कुछ टीका लेने के बाद, बच्चे लोग को वैक्सीन देने के बाद भी ये Urticaria आ सकता है। और क्या इन्फेक्शन से होता है? कभी कभी रिंग वर्म से होता है, जो हमारा पोटी में वर्म्स निकलता है ना, कीड़े निकलते हैं, तो ये वर्म इन्फेस्टेशन से भी ये Urticaria हो सकता है। और कुछ कुछ दवाई का साइड इफेक्ट भी होता है। कौन कौन सा दवाई इसमें मोस्टली रिस्पॉन्सिबल है? एनएसआइड्स मतलब पेन किलर्स, पारासीटामोल से भी हो सकता है। आपका जो एसिक्लोफिनाक पारा, ये डाइक्लोफिनाक खाते हैं, पेन किलर मतलब जो अपना पेन कम करने के लिए, उससे भी हो सकता है। एसी इनहिबिटर्स, ये क्या होता है आपका, जिन लोगों का ब्लड प्रेशर हाई है उसमें कुछ ब्लड प्रेशर वाला मेडिसिन रहता है, ये दवाई खाने के कारण भी, भी हो सकता है। कभी कभी एंटी कैंसर मेडिसिन, उससे भी हो सकता है। और, और क्या हो सकता है आपका कारण में? आ, कुछ कुछ बीमारी होता है, ऑटो इम्यून डिजीज, जैसे एसएलई हुआ, आपका कोई सेरम सिकनेस हुआ, ऐसे कुछ बीमारी होता है, उसके डिटेल्स में जानने की ज़रूरत नहीं है। और इनहेलेशंस, एयर पोल्यूशन से भी कभी कभी Urticaria होता है, जैसे कि आप बाहर में गए, डस्ट है ज़्यादा है, उससे भी कभी कभी होता है। और एयर में अगर सीजनल होता है, जैसे कोई पेड़ में फूल होता है, फूल का पोलन ग्रेन्स होता है, ये पोलन ग्रेन्स से भी Urticaria हो सकता है। और क्या होता है? कॉन्टैक्ट Urticaria। कॉन्टैक्ट Urticaria मतलब कुछ चीज़ लगने के बाद, कोई केमिकल लगने के बाद भी वहाँ पे खुजली होता है और Hives हो जाता है, ये होता है आपका कॉन्टैक्ट Urticaria। चलिए दूसरा टाइप हम समझते हैं फिजिकल Urticaria। फिजिकल Urticaria मतलब कुछ फिजिकल चीज़ जो आप महसूस कर सकते हैं, जो आप देख सकते हैं, उसके वजह से भी होता है। तो फर्स्ट होता है आपका सिम्टोमेटिक डर्मोग्राफिज्म। ये बहुत ही कॉमन है, आप लोग बहुत सारे लोग इसको देखे होंगे, नहीं तो महसूस किए होंगे आपका किसी भी फ्रेंड्स हो, फैमिली रिलेटिव उसमें। इसमें क्या होता है आपका, अगर आ, कोई अगर आपका शरीर को ऐसे खींच देता है नाखून से या पेन से, तो उसमें लंबा सा एकदम लाल सा स्किन फूल जाता है और खुजली होने लगता है। इसको बोलते हैं सिम्टोमेटिक डर्मोग्राफिज्म। और कभी-कभी इसको बोलते हैं स्किन राइटिंग। आप अगर स्किन के ऊपर ऐसे उंगली में लिखना भी शुरू करेंगे, वो लिखना भी दिखेगा आपको रेड कलर से, उसको बोलते हैं सिम्टोमेटिक डर्मोग्राफिज्म। और एक होता है सोलर Urticaria। कुछ कुछ लोग होते हैं धूप में बोलते हैं हम बाहर निकलते हैं तो आपको खुजली होने लगता है, और कोई कोई बोलते हैं हम थोड़ा एक्सरसाइज करते हैं तब आपको खुजली होने लगता है। ये होता है कोलिनर्जिक Urticaria, मतलब ये जब पसीना निकलता है ना, पसीना से भी ये Urticaria हो सकता है। और लेकिन उसका कैसे होता है, वो छोटा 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 चिंटी जैसे काटता है ना, चिंटी काटने के बाद जैसे छोटा छोटा फूल जाता है वैसे फूल जाता है, उसको बोलते हैं कोलिनर्जिक Urticaria. और एक होता है आपका कोल्ड Urticaria. कभी कभी ठंडा चीज़ लगने के बाद वहाँ पे खुजली होना लगता है और जगह फूल जाता है, ये होता है आपका कोल्ड Urticaria. इसको कैसे डायग्नोसिस करते हैं, पेशेंट आके बोलता है, फिर अगर हमको अगर कंफर्म करना है तो हम थोड़ा आइस क्यूब लेके फ्रीज से उसका शरीर में कुछ टाइम के लिए रखते हैं। अगर वो जगह ऐसे फूल जाता है तो वो कंफर्म होता है कि हाँ इस पेशेंट को कोल्ड Urticaria है। और एक होता है एक्वाजेनिक Urticaria. उसमें क्या होता है, पेशेंट जब नहाने जाता है, नहाने के बाद पानी जब मतलब पानी लगता है तो तभी उसका खुजली शुरू हो जाता है और फूल जाता है। अगर ये ओनली फूल जाता है, खुजली होता है और फूलता नहीं है, अगर सिर्फ फूलता है और, और खुजली भी होता है, उसको बोलते हैं कोलिनर्ज सॉरी एक्वाजेनिक Urticaria. अगर कोई फूलता नहीं है, कुछ रैशेस नहीं निकलता, लेकिन खुजली होता रहता है नहाने के बाद, ये भी होता है बहुत सारे लोगों में, उसको बोलते हैं एक्वाजेनिक प्रुराइटस। और एक होता है आपका प्रेशर Urticaria. कभी कभी पेशेंट बोलता है कि हम कोई भी भारी चीज़ उठा लेते हैं हाथ में तो हमारा हाथ ये फूल जाता है, कोई बेल्ट पहन लेते हैं टाइट वाला तो वहाँ पे फूल जाता है। कोई बोलता है हम अगर बस में जाते हैं, मेट्रो में जाते हैं, रड को ऐसे टाइट करके पकड़ते हैं तो वहाँ पे हाथ भी फूलने लगता है, खुजली होने लगता है। ये होता है प्रेशर Urticaria. ये भी बहुत कॉमन है, ये पेशेंट के लिए भी बहुत प्रॉब्लमेटिक है और डॉक्टर के लिए भी प्रॉब्लमेटिक होता है। और क्या होता है आपका, एक होता है सोलर Urticaria का, धूप में जाने से, सनलाइट लगने के बाद भी ये Urticaria ऐसे हो सकता है। और एक होता है इंपॉर्टेंट, ये होता है स्ट्रेस Urticaria. बहुत सारे लोग टेंशन लेने से, स्ट्रेस लेने से, थोड़ा ज़्यादा अगर स्ट्रेस होता है तब ये Urticaria का रैशेस Hives शुरू हो जाता है, तो फिर ये खुजली होने लगता है, तो इसको बोलते हैं आप स्ट्रेस Urticaria. तो ये हो गया आपका Urticaria जो नॉर्मल Urticaria है। Urticaria ये Hives के बाद कभी-कभी कुछ और एक मैनिफेस्टेशन रहता है, जैसे कि ये स्किन में हुआ तो उसको हम Urticaria बोलते हैं। कभी अगर सॉफ्ट टिश्यू मतलब अंदर में कहीं पे अगर ये सेम चीज़ हुआ तो वहाँ पे उसको एंजियोएडिमा बोलते हैं। सपोज ये आपका लिप्स हुआ, लिप्स कभी कभी इतना बड़ा बड़ा फूल जाता है, ये Urticaria के साथ ये भी हो सकता है, इसको बोलते हैं एंजियोएडिमा। ये कभी कभी आंख फूल जाता है, यहाँ पे इतना बड़ा आंख पूरा बंद हो जाता है, तो ये भी होता है एंजियोएडिमा। कभी कभी अंदर अगर हमारा ट्रैकिया में होता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में होता है, तो हमको सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, तो ये एक इमरजेंसी सिचुएशन है। ये एंजियोएडिमा अगर ज़्यादा प्रॉब्लम होता है पेशेंट को, अगर सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, इमीडिएटली उसको जाके आसपास पे कोई अच्छा वाला एमडी डॉक्टर हो या एमडी dermatologist हो, उसको दिखाना चाहिए। उसमें बहुत मेडिसिन होता है, इंजेक्शन होता है जो दिया जाता है, जिसके वजह से पेशेंट को सेव किया जा किया जा सकता है। नहीं तो कभी कभी इसके वजह से पेशेंट डेथ भी कर जाता है। तो ये एक सीरियस कंडीशन है। तो एंजियोइडिमा और Urticaria एक साथ भी रह सकते हैं, कभी कभी अलग भी हो सकता है। कभी कभी सिर्फ एंजियोइडिमा होता है और Urticaria नहीं होता है, सिर्फ फूल जाता है, खुजली नहीं होता है। कभी कभी Urticaria होता है, Hives होता है, उसके बाद एंजियोइडिमा होता है। तो ये एक साथ भी रह सकते हैं, अलग अलग भी रह सकते हैं। तो अगर किसी को ये प्रॉब्लम है तो उसको क्या करना चाहिए? उसको पहले तो अपना क्या कारण से हो रहा है उसको जाके डॉक्टर के पास दिखाना चाहिए। और इसके लिए अच्छा और अप्रोप्रिएट डॉक्टर कौन है? dermatologist. आसपास में कोई भी एमडी या डीबीडी, कोई भी क्वालिफाइड dermatologist है, स्किन का स्पेशलिस्ट है, उसके पास जाइए, आपका डायग्नोसिस करिए ये Urticaria है कि नहीं, क्योंकि ये बीमारी के साथ और भी कुछ बीमारी है जो देखने में एक जैसा लगता है लेकिन Urticaria नहीं भी हो सकता है। जैसे कि आपका वो होता है अर्टिकरियल वास्कुलाइटिस, उसमें क्या होता है, एक वास्कुलाइटिस मतलब ऑटोइम्यून डिजीज है, वो भी ऐसे लाल लाल फूल जाता है लेकिन वो Urticaria नहीं होता है। कभी कभी एसएलई होता है, एसएलई में भी रैश होता है, मतलब रैश रैश होता है, तो वो भी Urticaria जैसा दिखता है, वो नहीं होता है लेकिन Urticaria. कभी कभी कॉन्टैक्ट डर्माटाइटिस होता है, कुछ चीज़ लगने के बाद उस जगह रेड हो जाता है लेकिन वो Urticaria भी नहीं हो सकता है, वो allergy भी थोड़ा सा नॉर्मल allergy भी हो सकता है। तो ऐसा allergy को डिफरेंशिएट करने के लिए आपको Hives है कि और कुछ दूसरा बीमारी है, आपको पहले कंफर्म करना पड़ेगा। आप जब डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर आपका सारे इन्वेस्टिगेशन आपको पहले हिस्ट्री लेगा, आपको पूछेगा, बहुत सारा क्वेश्चन पूछेगा, हम जो बोल, बोले आपको इसका क्या कारण है वो पहले जानने को कोशिश करेगा। उसके बाद टेस्ट में आपका नॉर्मल जो रूटीन ब्लड टेस्ट होता है, जैसे सीबीसी हुआ, हीमोग्लोबिन, डीसीटीसी, ये सब करता है, कोई इन्फेक्शन है कि नहीं देखता है, कोई बुखार बुखार है कि नहीं दिखता है। उसके बाद और कुछ स्किन प्रिक टेस्ट होता है वो भी कर सकता है। और कभी कभी अर्टिकरियल वास्कुलाइटिस से इसको अलग करने के लिए स्किन का बायोप्सी, छोटा सा चमड़ी काट के भी टेस्ट किया जा सकता है। और ये अर्टिकरियल जो Hives है उसका एक टिपिकल फीचर है कि ये 24 घंटा से ज़्यादा नहीं रहता है। 24 घंटे के अंदर कुछ घंटे के बाद अपने आप ठीक हो जाता है, नहीं तो दवाई खाने से ठीक हो जाता है। तो इसके लिए क्या क्या दवाई अवेलेबल है और कितना दिन तक ये बीमारी रहता है? ये कभी ऐसा देखा गया है कि क्रॉनिक Urticaria मतलब छः हफ्ते से अगर ज़्यादा रह गया किसी पेशेंट का ये बीमारी, तो 50 परसेंट पेशेंट पेशेंट में ये दवाई देने के बाद, treatment करने के बाद, और नहीं तो बिना treatment में भी दो साल के अंदर ठीक हो जाता है। और कुछ कुछ पचास परसेंट से ज़्यादा मतलब और ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा, सेवेंटी परसेंट पेशेंट्स पाँच साल के अंदर ठीक हो जाते हैं और नाइन्टी परसेंट पेशेंट्स और दो साल मतलब सात साल आठ साल लगा सकते हैं।
और ऐसे भी कुछ पेशेंट होते हैं जो बहुत साल से दवाई खा रहे हैं फिर भी ठीक नहीं हो रहे हैं। कभी कभी ये 25 साल से भी ज़्यादा रह सकता है। हाँ, ये माइंड में रख लीजिए कि ऐसा ये बीमारी नहीं है कि तुरंत कोई बुखार नहीं है तो एंटीबायोटिक खा लिए, बुखार का दवाई खा लिए तो पाँच दिन में ठीक हो गया। ये Urticaria बीमारी है, 50 परसेंट से ज़्यादा पेशेंट में इसका कारण भी हम लोग पता नहीं कर पा रहे हैं। कोई भी डॉक्टर इसको जितना भी इन्वेस्टिगेशन करा लो नहीं पता कर पाता है। मैक्सिमम पेशेंट आके बोलते हैं सर हमको टेस्ट करा लीजिए ना, हमको क्या है पता नहीं चलता है, खून का जांच करा लीजिए। अरे भाई साहब, आपको अगर ज़रूरत होगा तो डॉक्टर करेगा ना, आपको रिक्वेस्ट करने की क्या ज़रूरत है। आप अगर टेस्ट करा रहे हैं तो अपना पॉकेट से पैसा दे रहे हैं, डॉक्टर थोड़ी ना आपके लिए टेस्ट के लिए पैसा दे रहा है, नहीं दे रहा ना। अगर ज़रूरत होगा तो बिल्कुल डॉक्टर आपके लिए टेस्ट करेगा, आपको बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मोस्टली क्लिनिकल डायग्नोसिस है, देखने से पता चल जाता है। कभी कभी पेशेंट आने के टाइम शायद वो उसका शरीर में ये चीज़ ना भी हो, लेकिन हिस्ट्री से डॉक्टर को पता चल जाता है कि हाँ ये पेशेंट का Urticaria है। तो आप ये डायग्नोसिस में बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, इसका treatment थोड़ा लंबा होता है और इसका बहुत सारा treatment है। पहले हम शुरू करते हैं एंटी हिस्टामिनिक से, मतलब एंटी एलर्जिक दवाई जो बोलते हैं। पहले जो फर्स्ट रेटिंग होता है नॉन सीडेटिव, मतलब ऐसे allergy का दवाई देते हैं देते हैं जिसमें ज़्यादा नींद ना हो, नहीं तो पेशेंट काम करने में प्रॉब्लम होता है, ऑफिस जाने में प्रॉब्लम होता है। इसमें क्या यूज़ करते हैं मैक्सिमम हम लोग लिवोसेट्रिजिन यूज़ करते हैं जो आ, सबसे इफेक्टिव है। और क्या यूज़ किया जा सकता है, फेक्सोफेनाडिन होता है, लोराटेडिन होता है, डेसलोराटेडिन होता है, और उसके बाद अभी सबसे नया वाला आ गया है बिलास्टिन, ये भी बहुत अच्छा काम करता है, इसमें ज़्यादा नींद नहीं आता है। और अगर इसके साथ भी ठीक नहीं होता है तो इसके साथ दूसरा इसका डोज भी बढ़ाते हैं डॉक्टर, इसके साथ दूसरा एंटीहिस्टामिन जैसे हाइड्रोक्सीजिन ऐड करते हैं और आपका क्लोरफेनामिन ऐड करते हैं। ऐसा दवाई होता है जिसमें थोड़ा नींद होता है लेकिन थोड़ा जल्दी ठीक होता है। तो डॉक्टर ये आपका डिजीज़ सीवियरिटी देख के कितना आपका ज़्यादा डिजीज़ है, कितना तकलीफ है, आपका रिस्पॉन्स हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसको जो dermatologist है उसको असेस करता है और उसके बाद वो treatment प्रोटोकॉल उसका देता है। कभी कभी ये सिंपल से ये सिंपल दवाई से भी ठीक हो जाता है और इसको लंबा टाइम तक खाना पड़ता है। अपने से बंद मत करिए, डॉक्टर जो बोलता है तब उसको बंद करिए। और ये अगर इससे भी ठीक नहीं हुआ, सेकेंड लाइन मेडिसिन से आता है, जैसे इसको बोलते हैं इम्यूनोसप्रेसेंट, मतलब कभी कभी इस बीमारी के लिए स्टीरॉयड भी दिया जाता है, ओरल स्टीरॉयड, खाने के लिए स्टीरॉयड दिया जाता है। और वो डोज वो डॉक्टर आपका वजन के हिसाब से डिसाइड करता है, आपका और कोई बीमारी है कि नहीं उसके बारे में पूछता है, एक्सक्लूड करता है आपका डायबिटीज़ है कि नहीं, ब्लड प्रेशर है कि नहीं, आपका पेप्टिक अल्सर मतलब पेट में कोई अल्सर है कि नहीं, आपका हड्डी कोई हड्डी कमज़ोर है कि नहीं, आपका ऑस्टियोपोरोसिस जो बोन का कमजोरी होता है ना, वो अगर होता है तो डॉक्टर उसमें स्टीरॉयड नहीं देता है। तो आपका आंख में कोई देखने में प्रॉब्लम है कि नहीं, कैटरेक्ट है कि नहीं, ये सारे सारे चीज़ एक्सक्लूड करने के बाद डॉक्टर आपको स्टीरॉयड देता है। बहुत लोग स्टीरॉयड के नाम से डर जाते हैं कि स्टीरॉयड हमको नहीं चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं कि स्टीरॉयड जहर है। स्टीरॉयड तक दवाई है ना, तो आपके तो आपके प्रॉब्लम के लिए तो स्टीरॉयड निकला है। इसको अगर सही यूज़ किया जाए तो इसका बिल्कुल फ़ायदा होता है। इसका गलत यूज नहीं करना है, अपने हिसाब से नहीं खाना है, क्वालिफाइड डॉक्टर के पास ही जाके खाना है और डर्माटोलॉजिस्ट ही इसके लिए बेस्ट है अगर आपका कोई स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम है। बाकी चीज़ के लिए दूसरा डॉक्टर उनके लिए देंगे, लेकिन स्किन का प्रॉब्लम के लिए डर्माटोलॉजिस्ट इसका अप्रोप्रिएट डोज देते हैं। तो स्टीरॉयड को छोड़ के और भी कुछ दवाई है जो नॉन स्टीरॉयडल मेडिसिन होता है, लेकिन स्टीरॉयड जैसे काम करता है, लेकिन ये थोड़ा महंगा होता है। क्या होता है, साइक्लोस्पोरिन होता है। साइक्लोस्पोरिन बहुत ही अच्छा मेडिसिन है, बहुत जल्दी रिस्पॉन्स होता है। उसके बाद और भी मेथोट्रेक्सेट दिया जा सकता है। उसको इसको स्टार्ट करने से पहले बहुत सारा टेस्ट किया जाता है, बिना टेस्ट के नहीं दिया जाता है। और इसके साथ आपका आ, दूसरा दवाई होता है, ये होता है एक हाई वाला महंगा वाला दवाई होता है, उसको बोलते हैं मोनोक्लोनल मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, ओमालिजुमाब बोल के आता है। ओमालिजुमाब का इंजेक्शन बहुत ही महंगा आता है, लेकिन बहुत इफेक्टिव आता है। तो उसको भी जो नॉन रिस्पॉन्डर, बाकी दवाई का जिससे असर असर नहीं होता है, बाद में ये दवाई शुरू किया जाता है। तो ये खाने का दवाई, लगाने का दवाई के खाने के दवाई के साथ साथ भी कुछ लगाने का भी दवाई दिया जाता है, जैसे कलामिन हुआ, एंटी लोशन हुआ, उसमें भी आपका खुजली थोड़ा कम होता है। तो इसके साथ साथ भी आपका अगर कोई टेस्ट में और ये आपका हिस्ट्री में पता चलता है कि आपको इस चीज़ से प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपको उसी हिसाब से भी परहेज करना है, आपको उससे अवॉइड करना है, और ऐसे करने से आपका ये Urticaria का प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। इस टॉपिक के बारे में हमारा कुछ दर्शकों ने हमको रिक्वेस्ट किया था, इसलिए हमने इसके बारे में आज बताया है। और ज़्यादा से ज़्यादा जानना है तो आपके नज़दीकी dermatologist के पास जाइए, वो आपको डिटेल्स में समझाएंगे। अगर आपका कोई भी पेशेंट में कोई भी रिलेटिव हो, फ्रेंड हो, किसको ये सब प्रॉब्लम है, तो आपको इनको ये वीडियो शेयर करिए, उनको दिखाइए, ताकि उन लोग भी इसका बेनिफिट फ़ायदा उठा सकते हैं। और अगर ऐसा कुछ आपको और कोई बीमारी के बारे में जानना है, पता करना है, तो आप बिल्कुल मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए, वहाँ कमेंट बॉक्स में लिखिए, तो बिल्कुल मैं ट्राई करूँगा कि आपके बीमारी के बारे में आपको बताऊँगा। तो ये वीडियो अभी यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अगला टॉपिक हम अभी दो मिनट या पाँच मिनट के बाद शुरू करेंगे विटिलिगो के बारे में। Stay tune, thank you.